हेलो दोस्तों, मैं Najuk Kumar आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, counselling list बनकर तैयार हो गया है और यह कभी भी जारी हो सकता है। इसका क्या कारण है, जानने के लिए लास्ट तक बने रहें। दोस्तों, बिहार कर्मचारी चयन आयोग के सूत्रों के हवाले से मिली खबर के अनुसार counselling list बनकर तैयार है। यहाँ हम यह बता दें कि सूत्र दूसरे आयोग के क्लर्क के पद पर कार्यरत हैं, जिनका कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग के सदस्यों से कई बार बातचीत होती रहती है। उनकी माने तो पूरी तरीके से counselling list बनकर तैयार हो गया है, बस इस पर एक सभी सदस्यों का अंतिम बैठक होना बाकी है और यह कभी भी हो सकता है। जिसके साथ ही आयोग द्वारा एक नोटिस जारी किया जाएगा, उसके बाद अभ्यर्थियों का रैंक लिस्ट जारी होगा, जिसके बाद उसमें अंतिम रूप से counselling के लिए चयनित अभ्यर्थियों का counselling list जारी किया जाएगा। संभवतः इसकी पहली प्रक्रिया कल यानी पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को प्रारंभ होगी, ऐसा तय माना जा रहा है, क्योंकि कल ही छात्र नेता दिलीप कुमार की अगुवाई में महाछात्र आंदोलन भी होने वाला है। इसलिए आयोग दबाव जरूर महसूस कर रही है और अपने कार्य में तेजी दिखा रही है। आपको पता है, यह बहाली 2014 की है, जिसमें बहुत सारे छात्र दूसरे जॉब में चले गए होंगे। ऐसे में सीट खाली रहने की आशंका भी आयोग महसूस कर रही है। इसलिए आयोग प्रथम counselling list जारी करने के बाद दूसरी counselling list भी जारी करेगी, जिस पर बात बनता दिख रहा है। लेकिन दूसरी counselling list तभी जारी होगी जब पद खाली रहेगा। अगर पद खाली रहता है तो कट ऑफ को कम करके दूसरी counselling list बनाई जाएगी। इसका मतलब यह हुआ कि प्रथम counselling list का कट ऑफ पहले दूसरी counselling list से ज़्यादा रहेगा, जो अभी बनकर तैयार नहीं हुआ है। मतलब ये कि दूसरा counselling list अभी नहीं बना है। दूसरी counselling list इस बात पर निर्भर करेगी कि कितना पद खाली है और किस तरह कट ऑफ कम किया जाए। दोस्तों, यह जानकारी विश्वसनीय है, जिस पर अंतिम निर्णय नहीं लिया गया है। अंतिम निर्णय आयोग के हाथ में है। इसका ऑफिशियल सूचना भी जल्द जारी कर दिया जाएगा, उस पर मेरी नज़र बनी हुई है। जैसे ही सूचना जारी होगी, सबसे पहले आपको हमारे इस चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। इसलिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और हो सके तो इसे सब्सक्राइब कर लें। महाआंदोलन जो कल होने वाला है उसका सहयोग करें, उसको सफल बनाएं। इसी उम्मीद के साथ आपसे विदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।